वाई एवरीवन इस यूजिंग पी एसडी वन इन देर थम्नेल तो है गाईज वेलकम बैक टो अधर वीडियो आज कल भाई लाइवस्टील की बहुत से वीडियो के थम्नेल देखे होंगे सकती है एटी परसेंट लोगों के थम्नेल तो अगर तुम में से किसी को यह चीज नहीं पता कि लाइक वह ऐसा क्यूं कर रहे हैं तो मैं तुम इस चीज को एक्स्पेंट करने वाला हूं तो देखो जैसा कि तुम बहुत पता है कि लाब पता है संपी के बारे में लाब पता ह संपी कितनी ज्यादा फेमस है इस टाइम पर वन ओफ द टॉप संपी में से एक लाब पता है संपी लेक टॉप पर ही समय लो दूसरी साइड पर अगर तुमसे पूछू कि से किन्द नंबर पर कौन से सबसे बेस्ट संपी है तो तुमारा क्या रिस्पॉंस होगा यास यास वही बात कर रहा हूं मैं लोयल संपी तो एक साइड पर लोयल संपी है टोप फेमस एक साइड पर लाब पता संपी है मेरे खाल में लाब पता संपी ज्यादा फेमस है लोयल संपी से तो PSD 1 जो है वो दोनों संपी के अंदर है एंड लाइक वो कॉंटेंट इस टाइप से ब लोयल लापता है और लोयल है ये दोनों बहुत ज़्यादा फेमस है और ज़्यादा तर लोग इस SMP content को ही देखते हैं और लखीली हमारे PSD1 भाई दोनों SMP के अंदर पाए जाते हैं तो इस वज़ा से भाई PSD1 की hype बहुत ज़्यादा है और PSD1 को इस टाइम पे हर कोई जानता है लाइक एक तरह से भाई लापता में जितनी audience है वो सब जानती है लोयल की जो audience है वो सब जानते है PSD1 को so that's why लोग ज़्यादा तर PSD1 के यूज़ कर लेते हैं जिससे उनका थमनिर थोड़ा सा clicky दिखना start हो जाता है मैंने भी कर रहा है भाई मैं खुद अपनी example दे रहा हूँ उसके अंदर मुझे पीज ने आई वैसे वो बात अलाग है लेकिन जहां तक मैंने देखे काफी लोग जो thumbnail में PSD1 को यूज़ कर रहे हैं उनकी reach बहुत जादा high जा रही है जोगा PSD1 इस टाइम पे दोनों SMP के अंदर है लोगों का mind shuffle कर जाता है उस टाइम पे उनको देखने के बाद लोग समझते हैं कि शायद PSD1 इस thumbnail के अंदर होंगे तो ये थी मेरी theory और ये ही reality है मेरे ख्याल में तो तुम्हें क्या लगता है के बारे में मुझे कमेंट्स पर बताना एड़ास ही और विडियो के रिए सब्काइब कर देना